जय हिंद दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त retired marine commando 2611 Mumbai terrorist attack warrior, three time Ironman finisher, Shaurya Chakra awardee, marathon runner Praveen Kumar Teotia. दोस्तों, जितने भी हमारे रनर्स हैं, पिछले चार महीने के लॉकडाउन में बहुत लोगों ने रनिंग नहीं की होगी। उस रनिंग ना करने की वजह से उनकी जितनी भी मसल्स हैं वो रेस्ट में चली गई होंगी। अब जब वो दोबारा रनिंग स्टार्ट करना चाहते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और स्टार्ट करने के लिए उनको बहुत ज़्यादा स्टेमिना, एंड्योरेंस की ज़रूरत पड़ती है। और पहले वो बहुत सारी मैराथन्स करते थे, लेकिन उस ब्रेक के बाद उनको बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ रहा है। ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है पाँच किलोमीटर का, ये बिगिनर्स के लिए भी है और जितने भी रनर्स हैं अपनी रनिंग को रिज्यूम करना चाहते हैं उनके लिए भी ये ट्रेनिंग प्रोग्राम बहुत ही सॉलिड है, बहुत ही काम का है। तो मैं शुरुआत करता हूँ अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम की। Day one, day two, day three, day four, day five, day six और day seven. Week one, week two, week three, week four और वीक फाइव। जितने भी दोस्त हैं, आपको थोड़ा सा विजिबिलिटी थोड़ी सी कम रहेगी, कम दिखाई दे रहा है, तो ये ट्रेनिंग प्रोग्राम आप लिख लीजिएगा और मैं आपको यहाँ पे समझा रहा हूँ कि किस किस तरह से आपको ये ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉलो करना है। तो शुरुआत करते हैं वीक वन और डे वन से। तो दोस्तों, आपको रनिंग करनी है पाँच मिनट, वॉक करनी है एक मिनट और ये रिपीट करना है आपको तीन बार। डे टू में दोस्तों क्रॉस ट्रेनिंग है। क्रॉस ट्रेनिंग में आप कार्डियो की एक्सरसाइज कर सकते हैं। डे थ्री जो कि इंपॉर्टेंट दिन है, डे थ्री में आपको करना है run six minute, walk one minute और रिपीटेशन आपको करनी है तीन। डे फोर आपका पूरा रेस्ट है। ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है ये आप अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं अपने वीक के लिए। तो डे फोर आपका रहेगा रेस्ट। डे फाइव में आपको करनी है run seven minute, walk one minute, repetition इसके रहेंगे तीन बार। डे सिक्स में आप क्रॉस ट्रेनिंग, क्रॉस ट्रेनिंग में आप योगा कर सकते हैं। डे सेवन जो रहेगा आपका वो रहेगा रेस्ट। अब मैं आता हूँ, ये आपको एक वीक का ट्रेनिंग प्रोग्राम है, आपको ये फॉलो करना है। वीक टू में हम जाते हैं। वीक टू में आपको रन करना है seven minute, walk one minute, repetition इसके आपको करने हैं तीन। Day two cross training, cross training में आप स्विमिंग वगैरह या कोई भी लाइट एक्सरसाइज आप यहाँ पे कर सकते हैं। डे थ्री में, डे थ्री में रहेगी run eight minute, walk one minute और इसमें हम इंक्लूड कर देंगे स्पीड रन। स्पीड रन रहेगी आपकी वन मिनट और वॉक टू मिनट, इसके रिपीटेशन करने हैं आपको तीन। चलिए अब डे फोर पे आ जाते हैं। वीक टू डे फोर आपका रेस्ट है।
Day five run nine minute, walk one minute, repetition आपका तीन बार। डे सिक्स आपका क्रॉस ट्रेनिंग का रहेगा, इसमें आप जुम्बा डांस आप आराम से कर सकते हैं। और डे सेवन आपका रहेगा total rest. Week three run ten minute, walk one minute और ये आपको रिपीट करने हैं सिर्फ और सिर्फ दो बार। चलिए अब आते हैं हम हम लोग डे टू में। डे टू में आपको करनी है क्रॉस ट्रेनिंग। क्रॉस ट्रेनिंग में आप मोबिलिटी एक्सरसाइज या आप फ्लेक्सिबिलिटी एक्सरसाइज कर सकते हैं। और आते हैं हम वीक थ्री डे थ्री, इसमें आपको करनी है run twelve minute, walk one minute, speed run one minute, walk two minute और ये रिपीटेशन करने हैं आपको चार। आप इसको नोट डाउन करते रहिएगा अपनी डायरी वगैरह में। और डे फोर में आपका रहेगा रेस्ट। डे फाइव में आपका रहेगा run thirteen minute, walk one minute और इसके रिपीटेशन रहेंगे सिर्फ और सिर्फ दो। डे सिक्स आपका रहेगा क्रॉस ट्रेनिंग का। क्रॉस ट्रेनिंग में आप साइकिलिंग कर सकते हैं। और डे सेवन आपका रहेगा टोटल रेस्ट। चलिए अब आते हैं हम लोग आपका run fifteen minute, walk one minute, repetition इसके रहेंगे आपके दो बार। वीक फोर डे टू आपका रहेगा क्रॉस ट्रेनिंग का। क्रॉस ट्रेनिंग में आप स्ट्रेंथन एक्सरसाइज कर सकते हैं। Week four day three run seventeen minute, walk one minute, speed run one minute और इसके रिपीटेशन करने हैं आपको थ्री। चलिए वीक फोर डे फोर आपका रेस्ट और वीक फोर डे फाइव में आपको करना है run nineteen minute, walk one minute और इसके रिपीटेशन करने हैं आपको दो बार। चलिए और डे सिक्स में आपको करनी है क्रॉस ट्रेनिंग। क्रॉस ट्रेनिंग में आप पुलअप कर सकते हैं या फिर अपर बॉडी का कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हैं। डे सेवन आपका टोटल रेस्ट। अब आते हैं हम वीक फाइव डे वन, इसमें रहेगा आपका run twenty minutes, walk one minute, run fifteen minutes. इसमें रिपीटेशन नहीं है, इसमें आपको run twenty minutes, walk one minute और दोबारा आपको रन रिज्यूम करनी है और वो रन रहेगी आपकी फिफ्टीन मिनट्स की। वीक फाइव डे टू आपका रहेगा क्रॉस ट्रेनिंग का। इस क्रॉस ट्रेनिंग के दौरान आप अपना कोई भी फेवरेट स्पोर्ट्स आप खेल सकते हैं। किसी को फुटबॉल पसंद है, किसी को वॉलीबॉल पसंद है, किसी को बास्केटबॉल पसंद है, तो ये दिन रहेगा आपका क्रॉस ट्रेनिंग का। इस दिन आप कोई भी अपना पसंदीदा स्पोर्ट्स खेल सकते हैं। वीक फाइव डे थ्री आपका रहेगा run 20 minutes, walk 1 minute और ये रिपीटेशन आपका रहेगा तीन बार। वीक फाइव डे फोर आपका टोटल रेस्ट। आप देख सकते हैं जहां जहां पे हम रन काउंट कर रहे हैं वहां पे नेक्स्ट डे हमारा रेस्ट है या फिर आपकी क्रॉस ट्रेनिंग है, उसमें आपकी दोबारा रनिंग नहीं है। Week five day five run 25 minute, walk 1 minute, run 20 minutes. इसमें आपको दोबारा वॉक एक मिनट करने के बाद में दोबारा आपको 20 मिनट्स के लिए रन करना होगा। Week five day six cross training में आप पुशअप या कोई थाइज की एक्सरसाइज आप कर सकते हैं। Week five day seven total rest. दोस्तों ये था हमारा पाँच किलोमीटर का पाँच वीक का सिंपल सा ट्रेनिंग प्रोग्राम। जितने भी बिगिनर्स हैं वो इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को इजीली फॉलो कर सकते हैं, या जितने भी हमारे रनर्स हैं जिनकी रनिंग बीच में रुक गई है, चार महीने का लॉकडाउन था, मसल्स पूरी रेस्ट में चली गई हैं, वो भी इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को फॉलो कर सकते हैं और अपनी रनिंग को रिज्यूम कर सकते हैं और अच्छे एथलीट बन सकते हैं। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट्स करके ज़रूर बताएं कि ये जो फॉर्मेट है आपको मेरा बनाने का, ये आपको कैसा लगा। इस तरह के फॉर्मेट मैं आपके लिए और भी बेहतर और बेहतर लाता रहूँगा। ये जो ट्रेनिंग प्रोग्राम मैंने बनाया है दोस्तों, ये सिर्फ और सिर्फ बिगनर्स के लिए है। जो लोग पहले से ही रनिंग करते हैं उनके लिए ट्रेनिंग प्रोग्राम किसी ज़्यादा काम का नहीं है। सो इस तरह के और ट्रेनिंग प्रोग्राम मैं आपके लिए लाता रहूँगा। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट्स। जय हिंद, जय भारत।